हम इंडेस फास्ट फूड के काफी शौकीन होते हैं फास्ट फूड का क्रेश इंडिया में लगातार बढ़ते जा रहा है फास्ट फूड के नाम पर जादातार लोगों को पिज़ा, बर्गर, सैन्वीच, चाड, पानी पूरी और मोमोस जैसे चीजे काफी पसंद आती है बर्गर एक ऐसा फास्ट फूड है जो भारत में कहीं भी और कभी भी आसानी से मिल जाता है अगर आप बर्गर किंग या किसी भी बड़े ब्रैंड में बर्गर खाने जाते हो तो आपको इसके लिए 40-50 रुबे या 1.500 तक के भी खर्चा करना पड़ सकता है लेकिन क्या आपने कभी लाखों का एक बर्गर सुना है? नहीं ना तो आज हम आपको एक ऐसे बर्गर के बारे में बताने जा रहे हैं जिसकी कीमत सैकडों या हजारों में नहीं बलकि लाखों में है ये बर्गर इन दिनों काफी चर्चा में है नेदरलैंग के एक शेफ ने एक ऐसा बर्गर तयार किया है जिसकी कीमत 5,000 पाउंट्स है अगर इसे इंडिन करन्से में कनवर्ट करे तो लगबग 4,50,000 रुपे अब आप ये जानना चाहते होंगे कि आखिर इस बर्गर में ऐसा क्या है क्यूं ये इतना महेंगा है दर असल इस बर्गर में सोने के पत्ते लगाए गए हैं जो इसकी खुबसूरती को निखालने का काम करते है इसे विशेश रूप से ट्रैफल, किंग क्रैब, बिलोगो कैविया, डग कम्योनिस और डॉम पियोगो कैम्पेंज से तयार किया जाता है ये बर्गर अपनी कीमत और बनावट को लेकर सोशल मीडिया में काफी चर्चा में है ये बर्गर तक गोल्डर बॉई के नाम से भी काफी पॉपुलर है दी एल्टोन वर्थूजिन नाम के एक रेश्टोरेंट में ये कीमती बर्गर मिलता है ये शांदर बर्गर का नाम गिनिस बुक ओफ वर्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज है अब आपका भी मन कर रहा होगा इस शांदर बर्गर को टेश्ट करने का पर इसके लिए आपको काफी अमीर बनना पड़ेगा इस शांदर बर्गर को टेश्ट करने लिए वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना अगर चैनल पर आप नहीं हो तो चैनल के सब्सक्राइब करके वो बैल आइकन जरू दबा देना अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो आपका ये कमेंट हमें काफी सपोर्ट करेगा सो मिलते आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई झाल करेगा जर वीडियो थो चैनल करेगा हो तो आपका ये कमेंट है